नमस्ते जी, मैं हूँ Dhairyawan, आपका अपना हीलिंग मास्टर। दोस्तों, अमावस्या है, दिवाली का दिन है और इस बार सोमवती अमावस्या पड़ रहा है, मतलब कि दुर्लभ है सोमवती, आ, सालों में एक आध बार ही आता है। तो बेटा ऐसा है कि सोमवती अमावस्या है तो ये नॉर्मल अमावस्या से थोड़ा ज़्यादा शक्तिशाली है। तो हीलर्स को हीलिंग प्रैक्टिस करनी है, नॉर्मल पीपल्स को कैसे उस दिन हीलिंग करनी है, ये सारी बातें मैं समझाऊंगा। आपने हीलिंग प्रैक्टिस करनी है तो कैसे करनी है, किसी को हील करना है तो कैसे करना है, नहीं करना है तो कब नहीं करना है, इन बातों को थोड़ा समझ लेना ज़रूरी है। और एक चीज़ और करते हैं हम दिवाली में, अबंडेंस चेक लिखते हैं, तो उसके लिए एक अलग वीडियो बन रहा है, उसके लिए एक अलग वीडियो है जिसे आप देख लीजिएगा। अभी मैं हीलर्स के लिए मैं बताने वाला हूँ कि हीलर को क्या करना है। सबसे पहले तो आप लोगों को एक चीज़ समझना है कि अपने सिंबल्स को हर अमावस्या, हर पूर्णिमा में शक्ति से भरना है। समझना कि अमावस्या के दिन चंद्रमा कहीं जाते नहीं हैं, चंद्रमा वहीं होते हैं, बस वो पृथ्वी की परछाई के पीछे होते हैं। मतलब सूर्य की परछाई चंद्रमा पर पड़ रही होती है, मतलब सूर्य की रोशनी पृथ्वी पर पड़ी और पृथ्वी की परछाई जो है चंद्रमा पर पड़ रही है। तो कहने का मतलब ये है कि जैसे कि आप समझ पा रहे हैं, ये सूर्य है, सूर्य की रोशनी पृथ्वी पर पड़ रही है, इसलिए इसकी परछाई चंद्रमा पर पड़ रही है। तो चंद्रमा ढके हुए हैं, मतलब चंद्रमा, लेकिन चंद्रमा है। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि उस दिन भी अपने सिंबल्स को, अपने टूल्स को हमें चार्ज करना होता है। बेटा अपने लिए सिंबल्स को एक सुरक्षित जगह पे रखो। सपोज़ आपके पास बारह सिंबल हैं, आपके पास पच्चीस सिंबल हैं, आपके पास चालीस सिंबल हैं। तो जैसे ये लक्ष्मी पोटली है, ये दिवाली में बहुत लोग स्थापित कर रहे हैं, आ, ये तुलसी विवाह में भी स्थापित होना है और साल में और कई दिन होते हैं जो कि मैंने बता रखा है, जैसे कि खुद का जन्मदिन, अपने खास किसी परिजन के जन्मदिन, या कार्तिक पूर्णिमा, गुरु पूर्णिमा, तो ऐसे में लक्ष्मी पोटली स्थापित किया जाता है। तो हम थे कहाँ, हमारे सिंबल्स को कैसे रखना है। तो बेटा ये जो कपड़ा होता है, जैसे कि मखमल का बहुत प्यारा मलमल का कपड़ा है, तो ऐसा लाल कपड़ा जो है, ऐसा एक कपड़ा ले लीजिए, थोड़ा बड़ा, इतना बड़ा ले लीजिए, जैसे हम जैसे इसको हमने सिलाया तो इतना बड़ा हमने ये कपड़ा लिया और उसको सिलवाया। तो ऐसा एक कपड़ा रख लो और इस कपड़े में, या तो मैं तो ये कहूँगा कि किसी योग्य गुरु से ये ये पोटली ही ले लो, खाली पोटली ले लो, खाली पोटली भी काफ़ी है। तो या तो कपड़े को पोटली की तरह बना लो, या फिर ऐसा एक पोटली किसी योग्य गुरु से ले लो जो बहुत पहले से हीलिंग कर रहे हैं, जिनको हीलिंग का काफ़ी सारा लंबा अनुभव है, तो जिन्हें जिनकी हीलिंग पर आपको विश्वास है, जिनके हीलिंग से आपको, जिनके हीलिंग से आपको सफलता मिली, आपको कुछ भी ज्ञान मिला है, तो आप जिन पर विश्वास करते हैं, जिनसे आपको फ़ायदा हुआ, वैसे गुरु से आप ऐसी पोटली ले लीजिए, खाली पोटली, भरा हुआ नहीं बेटा, और उसमें अपने सारे सिंबल्स को एक सफ़ेद, छोटे-छोटे सफ़ेद कागज़ में सिंबल्स को बना लीजिए। तो मेरे कहने का मतलब यह है कि ये इस दिवाली तो नहीं हो पाएगा या इस अमावस्या तो नहीं हो पाएगा, लेकिन ये हर अमावस्या में ये ज़रूरी है या ये आप करना चाहिए। ऐसा नहीं कि ज़रूरी है, लेकिन हाँ अब आगे बढ़ना है तो हमें अपग्रेड करते रहना पड़ेगा, खुद को नई नई चीज़ों के साथ जोड़कर आगे बढ़ाना होगा। अभी अपने सिंबल्स को, क्योंकि अभी तो कल परसों ही है दिवाली, परसों ही है वो अमावस्या, तो अभी आपको क्या करना चाहिए बेटा, अभी आपको एक सादे पेपर में अपने सारे सिंबल्स को लिखो और किसी डब्बे में बंद करके रात को, अमावस्या की रात को अपनी छत में ले जाके रख दो। एक से डेढ़ घंटे भी अगर रोशनी पड़ गई, मतलब कि अमावस्या वाले चंद्रमा की रोशनी एक से डेढ़ घंटे भी उस पर पड़ गई, तो भी ये काफ़ी है। समझने वाली बात क्या है कि न्यू मून जो होता है, उसको न्यू मून क्यों बोलते हैं? क्योंकि अमावस्या के बाद अगले दिन से एक नया दिन शुरू होता है, एक नई रात शुरू होती है, एक नया चंद्रमा शुरू होता है, मतलब एक नई शुरुआत का दिन है। तो ऐसे समय में अगर हम उस न्यू मून में परछाई वाले उस चंद्रमा में अपने सारे सिंबल्स को रख कर चार्ज कर लें तो कितना बढ़िया हो, कितनी शक्तिशाली हो जाता है वो सिंबल। वो सिंबल हमारे इस्तेमाल के लिए, हमारे हीलिंग के लिए कितना ज़बरदस्त है। तो ऐसी एक पोटली में आप उस सिंबल को रखो, छोटे-छोटे कागज़ में आ, हरे पेन से बना करके रखो। कुछ एक सिंबल होते हैं जो लाल रंग में बनते हैं, बाकी ज़्यादातर सिंबल को आप हरे रंग में बना सकते हो बेटा। हरे रंग में बनाओ अलग-अलग कागज़ में और उसे उसमें रखो। आप देखेंगे कि ये जो सिंबल्स हैं ये किसी को दोगे या किसी के ऊपर रख के हील करोगे या उसे सिर्फ अपने हाथ में रख करके आप उस सिंबल की ऊर्जा को अपने हाथ में धारण कर लेते हो, तो ये बहुत ज़बरदस्त काम आने वाला चीज़ है जो सिंबल्स में आपको इस्तेमाल करना चाहिए। दूसरा क्या करना चाहिए आपको, अपने जो क्रिस्टल्स हैं, जैसे कि ये अर्थ स्टिक है जिसमें सात चक्र के क्रिस्टल्स लगे हुए हैं, नारंगी कलर का कार्नेलियन स्टोन लगा हुआ है और स्फटिक लगा हुआ है दोनों तरफ। ये Lama Fera में इस्तेमाल होने वाला स्टिक है। आप नॉर्मल हीलर भी इसे, रेकी हीलर भी इसे इस्तेमाल करते हैं अपनी हीलिंग के लिए। और आ, इसे आप अपने पोटली में डालकर या पोटली के बाहर ऐसे ही किसी लाल कपड़े में रख करके इस तरह से आप उससे चंद्रमा की रोशनी में छोड़ देते हैं। आपके जो ब्रेसलेट होते हैं ब्रेसलेट होते हैं, उन्हें आप छोड़ देते हैं। आपकी जैसे ये घंटी है, ये लामा घंटी है जो कि बहुत बहुत अच्छी वाइब्रेशन निकालती है, नॉर्मल घंटी से ज़्यादा वाइब्रेशन निकालती है। इसमें एशियन डिज़ाइन कुछ बने होते हैं। तो ये ऐसे जो भी आपकी हीलिंग, जैसे ये सिंगिंग बाउल है, इन्हें सबको आप चंद्रमा की रोशनी में रखो। शंख को बस नहीं रखना। शंख पूजन स्थल में एक बार रखा गया तो रखा गया, चाहे वो आपकी हीलिंग के लिए ही क्यों ना, शंख को आप नहीं निकालना। जैसे ये क्रिस्टल ट्री है, इसे सबको चंद्रमा की रोशनी में निकालो, बिछाओ बाहर, इन्हें ऊर्जा से भरो। चंद्रमा की रोशनी हमेशा हीलिंग पावर को बढ़ाती है, बहुत ज़्यादा ऊर्जा से भरता है। तो हीलर्स के लिए ये बहुत ही अच्छा मौका है कि सोमवती अमावस्या है, इसमें आप अपनी सारी चीज़ों को, जैसे कि ये आपका लामा घंटी देखो कितना वाइब्रेशन है, ये थर्ड आई के लिए होता है बेसिकली, है ना। तो इसे आप चार्ज करेंगे, जैसे आपका क-, ये कुबेर की है तो आप उसे चार्ज करेंगे। तो ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ें हैं, इन्हें इन सब चीज़ों को बाहर निकालो और चंद्रमा की रोशनी में चार्ज करो। चंद्रमा हमेशा से ही हमारे मूड को, हमारे हीलिंग पावर को अपने कलाओं में मैनिपुलेट करता आया है, क्योंकि सीधा सीधा विज्ञान इसका ये है बेटा कि चंद्रमा पृथ्वी में जो समुंदर है उसके पानी को इफेक्ट करता है। <clears throat> उसकी गुरुत्वाकर्षण से हाई टाइड आते हैं, अमावस्या में अलग आते हैं, पूर्णिमा में अलग आते हैं। तो सोचो अगर पृथ्वी में इतना पानी होने के बाद भी उसमें इतना तेज लहर उठा सकता है, तो हमारे शरीर में 75% पानी है और हमारे दिमाग में, सिर में, हमारे ब्रेन में यहाँ करीब 85% पानी से बना हुआ है। किसी का स-, हमारा ब्रेन अगर आप समझेंगे तो वो तरबूज की तरह होता है, पानी से ही भरा हुआ है। तो पानी पे चंद्रमा का अपना इफ़ेक्ट होता है। तो अपने सारे क्रिस्टल्स को, अपने सारे, आ, बोलने से, आ, जैसे आपकी पेंसिल है, स्वेतिक का ये पेंसिल है, सारे जितने भी आपके हीलिंग के लिए जो ये टूल्स हैं, इसे मैं टूल्स ही कहूँगा, सारे जितने भी, क्योंकि ये सब टूल्स इसलिए बोलते हैं क्योंकि पावर आपके हाथों में होती है और आप इन टूल्स एंड पावर को बढ़ाते हैं। तो ये चीज़ आपको करना है अपने हीलिंग में, अपने अमावस्या में, दिवाली के टाइम हीलर्स को ये बहुत काम आने वाली चीज़ है, तो इसे संभाल कर याद से रखिए। मिलते हैं आने वाले अध्यायों में, तब तक के लिए नमस्ते जी।